और इससे भी कड़ा जवाब दिया जाए तो और भी बैतर है बिलकुल सही है, बिलकुल सही बदला तो लेना ही चाहिए अब ये भारत देश है, भारत देश में जो पनेट्रेशन कर रहा है पाकिस्तान बिल्कुल घलत कर रहा है करवाई से खुशी किस बात कियोगी, उसने मेरे साथ किया था, हमने उसके साथ किया वो तो कारवाई होना चाहिए था जैसा कि उन लोगों ने किया है उस तरीके से कारवाई हमको करना चाहिए और हमने वो कारवाई किया इस कारवाई से खुश है तमाम लोग की जो कारवाई पाकिस्तान पे हो गई है भारत की तरफ से एक कारवाय से खूची हिस बात की होगी है। उसने मेरे साथ किया था हमने उसके साथ किया। हमने उसका पदला ले लिया। ना हमको खूची है ना उसको गाम है थूखे है। она जैसा बीच बूए था हमने उसको काट लै। इसलिए वो हमारा दुश्मन मुल्क है दुश्मन मुल्क ने जिस तरह से पुलवावा में हमारे 44 CRPF को शहीद किया हम जो है उसकी गोर निंदा करते हैं और हम अपनी सरकार से मांग करते हैं कि वो उसकी कड़ी से कड़ी सजा दें और सबख दिखलाएं कि करवाई दुश्मन मंतृरी और हमारी सेना कर रही है बिल्कुल सही है बिल्कुल सही बदला तो लेना ही चाहिए हर हाल में बदला तो जरूरी सन जोनकों से उनके घर का सोचिय PK पर वीती होगी तो ये तो जरूरी है और दूसी बात है कि आतंग को मिटाना हर हाल में जरूरी चाहे कैसे भी हो मोदी काथ कार्म में कर दिया परते किया लगा है खतम होगा है खत्म हो जाए मर दान काद कि एक दम κारण को जो ब्धवत करें को थो सही मतलब थी अटंगवाद है उसको एक दम नेश नाभूत कर दें इंडिया को बह 144 और हम मुसलीमों को भी नुख्सान हो रहा है उसके कार के एक दम सफाया कर देनी चाहिए तो यह साफ तोर पर आप सुना आप लोगों ने सुना किस तरीके से जंता ने अपनी बेबाक राय रख दिया उन्होंने साफ तोर पर कहा है कि पाकिस्तान को अब निश्टो नाबूद कर देना चाहिए आप देखते रहे ही हेड्लाइन्स इंडिया के साथ में तन्वीर आलम